जाने कहाँ होंगे लेकिन जहाँ होंगे।
एक ऐसा अभिनेता जिसे deshbhakti फिल्मों के लिए जाना जाता है,
हर दर पे जो झुक जाए उसे सर नहीं कहते। सर जिस
जिसने अपने पिता को ही अपना आइडियल बनाया और उसी की तरह पूरे देश में जाना गया। एक ऐसा सुपरस्टार जो शहरों से ज़्यादा गांव में मशहूर है। एक ऐसा सुपरस्टार जिसकी सबसे अधिक मिमिक्री की जाती है और जिसके ढाई किलो हाथ का तो सब लोहा मानते हैं।
जब ये ढाई किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है।
क्या आप जानते हैं कि फिल्म की शूटिंग के दौरान इस स्टार ने अपने साथी एक्टर पर इतना गुस्सा आ गया कि इन्होंने गुस्से में फाड़ दिए थे उसके कपड़े।
लोहा पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। ये ताकत खून पसीने से कमाई हुई रोटी की है।
क्या आप जानते हैं कि इन्होंने भारतीय सिनेमा की एक हीरोइन के रोने पर दूसरे सुपरस्टार एक्टर को पीटने का मन बना लिया था?
मनी, पता करो कहाँ रहती है और इसकी प्रॉब्लम्स क्या है।
सुनिए, अगर मुझे कोई घर तक छोड़ दे तो?
और क्यों एक दिन गुस्से में यह एक्टर अपनी सौतेली मां को मारने के लिए चाकू लेकर खड़ा हो गया था? और शादीशुदा होने के बावजूद ये अभिनेता कैसे दूसरी शादीशुदा अभिनेत्री और दो बच्चों की मां के आगे हार गया था अपना दिल।
मेरी जान जाएगी जाती रहेगी मुझे आजमा।
आपको पता चल ही गया होगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं एक्शन किंग और देशभक्त अभिनेता sunny पाजी यानी sunny deol की।
जाने जाना ये दीवाना प्यार तेरा दिल मेरा चुराने लगा।
नमस्कार, आपका स्वागत है Achiever Junction present silver screen की कहानियां में। हम सुनाते हैं फिल्मी दुनिया से जुड़े रोचक प्रसंग, लेकर आते हैं मज़ेदार फिल्मी कहानियां, बताते हैं फिल्म स्टार के संघर्ष की दास्तां। आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो।
दिल माने ना, क्या कहूँ क्या करूँ कुछ जाने ना।
फिल्मी पर्दे पर sunny deol अभिनेता को जितना गुस्सैल दिखाया गया है, असल जिंदगी में ये उतने ही शर्मीले थे। भारतीय सिनेमा में कितने हीरो आए और गए, लेकिन 40 साल से ये आज भी बॉलीवुड पर राज कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पावरफुल, पॉपुलर और हैंडसम sunny deol की। sunny deol का जन्म 19 अक्टूबर 1956 को पंजाब लुधियाना के सहानेवाल में जट परिवार में हुआ था।
इनके पिता का नाम dharamendra देओल है। dharamendra भी भारतीय सिनेमा के लोकप्रिय सुपरस्टार और ही मैन के नाम से जाने जाते हैं। इनकी मां का नाम प्रकाश कौर है। वह एक घरेलू महिला हैं। इनके पिता dharamendra ने दो शादियां की थी। दूसरी शादी इन्होंने मशहूर सफल अभिनेत्री Hema malini से की थी। Hema malini sunny deol की सौतेली मां हैं। sunny deol का असली नाम अजय सिंह देओल है, लेकिन इनको घर में सभी sunny के नाम से बुलाया करते हैं। sunny deol के दो भाई और दो बहन हैं। sunny deol के छोटे भाई का नाम boby deol है। boby deol भी हिंदी सिनेमा अभिनेता हैं। वहीं इनकी दोनों बहन विजेता और अजीता, जो भारत से बाहर कैलिफोर्निया में शादी करके सेटल हैं। sunny deol ने अपनी schooling Sacred Heart Boys High School Mumbai से की थी। इसके बाद आगे की पढ़ाई Ram Niranjan Andiwal Podar College of Commerce and Economics Mumbai से पूरी की थी। sunny deol अपने शुरुआत में स्पोर्ट्स में अपनी रुचि रखते थे। स्कूल हो या कॉलेज, sunny deol का हमेशा स्पोर्ट टीम में चयन हुआ करता था, लेकिन sunny को परिवार की तरफ से स्पोर्ट्स में आगे जाने की अनुमति नहीं दी गई थी।
तेरे चेहरे पे लाखों सितारे मित्रा, तुझे देख के दिलों की हो जाए धक धक।
अपनी पढ़ाई के दौरान sunny deol अक्सर अपने पिता के कपड़े पहनकर कॉलेज चले जाते थे और अपने दोस्तों के बीच उन कपड़ों के बारे में बताते थे कि ये मेरे पापा ने शोले फिल्म में पहने थे। sunny deol अपने पिता dharamendra को अपना आदर्श मानते हैं और वो भी अपने पिता की तरह एक बड़ा स्टार बनना चाहते थे, लेकिन sunny deol बहुत शर्मीले थे, लिहाजा वो अपने मन की बात किसी से नहीं बोल पाते थे। sunny deol के शर्मीलेपन से dharamendra अच्छे से वाकिफ थे, इसलिए dharamendra ने sunny deol को एक्टिंग की क्लास दिलाने का फैसला किया और sunny deol को भेज दिया गया लंदन के बर्मिंघम थिएटर स्कूल, जहां sunny ने एक्टिंग क्लास की शुरुआत की। यहाँ sunny deol ने अपनी मेहनत शुरू की और उनका व्यक्तित्व तो पहले के मुकाबले काफ़ी खुला।
ना नाम भूला, ये सुबह शाम भूला, सारा जहान भूला, मैं भी करा।
sunny deol लंदन में रहने के बावजूद कभी किसी गलत आदत का शिकार नहीं हुए। उनका पूरा ध्यान अपने काम को निखारने पर था। sunny deol अपनी बॉडी को एक हॉलीवुड सुपरस्टार सिल्वेस्टर स्टेलोन की तरह बनाना चाहते थे, इसलिए sunny deol ने उनका जिम भी ज्वाइन किया था। लंदन में जब sunny deol की ट्रेनिंग पूरी हुई तो एक दिन इनके पिता dharamendra का फ़ोन गया और sunny को वापस आने के लिए कहा,
ऑटो ने फूलों ने मुझको बुलाया, मैं पर।
क्योंकि dharamendra ने sunny को बॉलीवुड में लॉन्च करने की सारी तैयारियां कर ली थी। dharamendra भी अपने बेटे को लेकर काफ़ी उत्साहित थे। वह sunny deol में एक उभरता सितारा देख रहे थे।
फिल्म betaab में sunny deol को रोमांटिक हीरो की भूमिका में अपना किरदार निभाना था। इस फिल्म में इनकी हीरोइन थी amrita singh. इस फिल्म की कहानी को लेखक जावेद अख्तर ने लिखा था। 5 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को फिल्म को लॉन्च किया गया। dharamendra अपने आप में सुपरस्टार थे, लिहाजा उनके बेटे को फिल्मी पर्दे पर देखने के लिए लोगों की भारी भीड़ जुट गई।
के पागल हो गई कि मुझे dharamendra जी बहुत अच्छे लगते थे और उनके बेटे तो बहुत ही।
फिल्म की कहानी, फिल्म के गाने, फिल्म का एक्शन सब कुछ बहुत अच्छा था, जो दर्शकों को काफ़ी पसंद आया। sunny deol और अमृता की जोड़ी को दर्शकों ने काफ़ी पसंद भी किया। उनकी पहली फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट हो गई। फिल्म से रिकॉर्ड तोड़ कमाई हुई और sunny deol बन गए इस फिल्म के एक रोमांटिक हीरो।
यादों का मौसम आ गया, तुमने दी आवाज।
sunny deol की कामयाबी से सभी बहुत खुश थे। फिल्म इंडस्ट्री को एक नया चेहरा मिल गया था। इसके बाद sunny deol के पास काफ़ी फिल्में थी करने के लिए। साल उन्नीस सौ चौरासी में sunny deol की तीन फिल्में आईं, sunny, मंजिल मंजिल और सोनी महिवाल। तीनों ही फिल्मों में sunny deol के काम की तारीफ हुई। sunny फिल्म में amrita singh फिर से इनकी हीरोइन बनकर आई और इस फिल्म में इनके पिता का किरदार खुद dharamendra ने निभाया था।
आपका पीछा कर रही थी।
आप क्या कर रही थी?
वही जो अब तक आप किया करते थे, पीछा।
मेरा पीछा?
इसके बाद इनकी दूसरी फिल्म सोनी महिवाल रिलीज हुई। फिल्म सुपर डुपर हिट रही। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की और sunny deol को लोगों का भरपूर प्यार हासिल हुआ। इस फिल्म में निभाए किरदार ने sunny की इमेज को और मजबूत किया।
रब मुझे माफ करे, मेरा इंसाफ।
इसके बाद साल उन्नीस सौ पचासी में इनकी एक फिल्म आई अर्जुन, जो इनके जीवन की एक महत्वपूर्ण फिल्म थी। इस फिल्म ने sunny deol की रोमांटिक हीरो वाली छवि को एक्शन हीरो में बदल दिया था। sunny deol का एक्शन युवाओं को काफ़ी आकर्षित कर गया और sunny deol एक नए एक्शन हीरो के रूप में उभर कर सामने आए।
यारों पे सदा जा करो फिदा, दुश्मन को ये बता दो दुश्मनी है क्या।
sunny deol की पहचान मजबूत हो रही थी, वो सफलता की सीढ़ी चढ़ रहे थे। इनकी इसी सफलता में कुछ और फिल्में आई जो बॉक्स ऑफिस पर एवरेज कमाई वाली फिल्में बनी। उन्नीस सौ छियासी में sunny की सल्तनत, समुंदर, सवेरे वाली गाड़ी जैसी फिल्में आई। ये सभी फिल्म एक्शन और रोमांस से भरी थी। इसके बाद sunny deol ताबड़तोड़ एक्शन फिल्म किए जा रहे थे। इसी कड़ी में उनकी कुछ फिल्में थी राम अवतार, inteqam, यतीम, त्रिदेव, निगाहें और चालबाज। sunny deol के साथ उस समय shri devi सबसे ज़्यादा फिल्म करने वाली हीरोइन थी।
चालबाज मूवी में sunny deol के साथ साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत ने भी अहम भूमिका निभाई थी।
अफसोस की है बात, तुम्हारे हाथ न आएगा ये लड़का।
sunny deol बड़ी तेज़ी के साथ उभर कर ऊपर आए थे। ये उस समय फिल्म प्रोड्यूसरों की सबसे पहली पसंद बन गए थे। और इसके बाद इनकी एक ऐसी फिल्म आई जिसमें इनकी एक्टिंग ने सभी को झकझोर के रख दिया था। फिल्म का नाम था ghayal. ये एक ऐसी फिल्म थी जो इनके फिल्मी सफ़र के लिए मील का पत्थर साबित हुई थी। इस फिल्म में sunny deol के द्वारा बोले गए डायलॉग लोगों के जहन में बस गए। इस फिल्म के डायलॉग आज भी शहर हो या गांव, सभी की जुबान पर रहते हैं। फिल्म की कहानी काफ़ी दमदार थी। sunny deol के लोग इतने दीवाने थे कि पिक्चर हॉल में उनके लिए तालियां और सीटियां बजाते रहते थे। किसी हीरो के लिए इतनी दीवानगी कम ही देखने को मिलती है, जिसे sunny deol ने अपनी मेहनत से हासिल किया था। फिल्म ghayal के लिए sunny deol को बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी मिला था।
ये गीदड़ भपकियां किसी और को देना बलवंत राय। अगर मेरे भाई को कुछ हुआ तो मैं तेरा वो हशर करूंगा कि तुझे अपने पैदा होने पर अफसोस होगा।
sunny deol की एक्शन से भरपूर फिल्म बॉक्स ऑफिस पे चार चांद लगा रही थी। sunny deol का स्टारडम ऐसा था कि उस दौर की सभी टॉप एक्ट्रेस sunny deol के साथ काम करना चाहती थी। इसी कड़ी में एक्ट्रेस divya bharti ने भी अपनी फिल्मी सफ़र की शुरुआत sunny deol की फिल्म से ही की थी। फिल्म का नाम था विश्वात्मा। यह फिल्म मल्टी स्टारर फिल्म थी। इस फिल्म का एक गाना आज भी क्लब और डीजे पार्टी की टॉप लिस्ट का हिस्सा होता है। sunny deol के पास फिल्मों की एक लंबी लिस्ट थी। वो ताबड़तोड़ फिल्में करते जा रहे थे। साल उन्नीस सौ तिरानवे में उनकी छह फिल्में आईं। छतरी, दामिनी, लुटेरे, इज्जत की रोटी, डर और गुनाह। फिल्म दामिनी में जो किरदार sunny deol ने निभाया उसको लोग आज तक नहीं भुला पाए हैं। इस फिल्म के कुछ डायलॉग हमेशा के लिए अमर हो गए।
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड।
इनकी दूसरी फिल्म थी डर, जो एक्शन और एक तरफा लव स्टोरी पर आधारित थी। फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस फिल्म में इनके साथ जूही चावला और शाहरुख खान ने काम किया। शाहरुख खान और sunny deol की ये वही फिल्म है जिसकी वजह से sunny deol और शाहरुख खान अभी तक एक दूसरे से दूरी बनाकर बैठे हैं।
बताया जाता है कि sunny deol फिल्म के क्लाइमेक्स से खुश नहीं थे और वो उसमें कुछ बदलाव करवाना चाहते थे, लेकिन फिल्म के निर्माता यश चोपड़ा ने ऐसा नहीं किया, जिस वजह से sunny deol को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने गुस्से में अपने दोनों हाथ अपनी जीन्स की जेब में डाले और जीन्स को फाड़ दिया। sunny deol का ये रूप देख सब हैरान रह गए थे। उस दिन sunny deol ने शाहरुख खान और यश चोपड़ा के साथ कभी काम न करने का मन बना लिया था।
छोटा सा घर है ये मगर तुम इसको पसंद कर लो।
sunny deol की फिल्म धड़ाधड़ बॉक्स ऑफिस पर आ रही थी। कुछ सुपर डुपर हिट साबित हुई तो कुछ अपना कमाल नहीं दिखा पाई थी। उनकी नब्बे के दशक की सफल फिल्मों में घातक, जीत, बॉर्डर, जिद्दी, सलाखे, अर्जुन पंडित, Indian आदि है।
पर कोई कातिल है कहाँ जाए कोई।
साल 2001 में sunny deol की गदर बैन लगने के बाद भी pakistan में लोगों ने चोरी छुपे देखा था। फिर उनकी Gadar 2 आ चुकी है, जो बॉक्स ऑफिस पर फिर से गदर मचा रही है। इसमें उनके बेटे की कहानी है और वह pakistan में अपने बेटे को लेने जाते हैं।
आया मैं उत्थे दिल छोड़ आया।
sunny पाजी से जुड़ी एक कहानी बड़ी चर्चित है। एक बार जब sunny deol अपनी फिल्म जिद्दी की शूटिंग कर रहे थे और उनकी हीरोइन थी रवीना टंडन। रवीना टंडन फिल्म के सेट पर रो रही थी। यह देख sunny deol ने उनसे इसकी वजह पूछी तो उन्होंने akshay kumar के साथ अपने ब्रेकअप के बारे में बताया। रवीना की बात सुनने के बाद sunny deol काफ़ी गुस्सा हुए और akshay kumar को पिटने का मन बना लिया था। लेकिन बाद में जब akshay kumar sunny deol से मिलने आए और अपनी बात रखी तो उसके बाद वो शांत हुए थे। सिनेमा में साल 2023 में ये पुरानी रंजिश फिर से दिख रही है। akshay kumar की ओ माई गॉड 2, sunny deol की Gadar 2 आमने सामने लगी हुई है। दोनों फिल्मों की पहली फ्रेंचाइजी ने खूब कमाई की थी। देखते हैं इस लड़ाई में कौन जीतता है।
कैसे आजादी दिलाओगे तुम? अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिले ना हिंदुस्तान में बसने का, तो
sunny deol की निजी जिंदगी की बात करें तो वह पहले से शादीशुदा थे, लेकिन जब उन्होंने अपनी पहली फिल्म betaab कर रहे थे तो वह फिल्म की हीरोइन amrita singh को पसंद करने लगे थे और अमृता भी sunny deol को। लेकिन sunny deol को फिल्म में लॉन्च किया जा रहा था, लिहाजा उनके फिल्मी करियर पर कोई बुरा असर न पड़े इसलिए उनकी शादीशुदा होने की बात को छुपाया गया था। और जब ये बात अमृता को पता चली तो वो sunny से अलग हो गई।
भी जाए वही बात मेरे दिल में छुपी है।
बताया जाता है कि sunny deol अपनी माँ और पिता से बेहद प्यार करते थे। dharamendra की शादी भी फिल्मों में आने से पहले हो गई थी, ठीक वैसे ही sunny deol की भी शादी फिल्मों में आने से पहले हो गई थी। बताया जाता है कि sunny deol अपने पिता के एक फैसले से काफ़ी दुखी हो गए थे। dharamendra ने sunny deol की मां के होते हुए धर्म बदलकर टॉप एक्ट्रेस Hema malini से शादी कर ली थी। इस बात से sunny deol की मां प्रकाश कौर टूट गई थी। मां की ऐसी हालत देख sunny deol गुस्से में Hema malini को मारने के लिए चाकू लेकर खड़े हो गए थे, लेकिन अपनी मां के समझाने के बाद उनका गुस्सा शांत हुआ। sunny deol उस समय तो शांत हो गए, लेकिन उन्होंने कभी भी Hema malini को मां के रूप में स्वीकार नहीं किया और उनसे दूरी बनाकर रखी। sunny deol कभी भी Hema malini के यहाँ नहीं गए और न वो Hema malini की बेटी ईशा देओल की शादी में गए। वे आज भी Hema malini को अपनी मां के दर्द का कारण मानते हैं। sunny deol आज दो पुत्रों के पिता हैं, राजवीर देओल और करण देओल। sunny deol साल 2019 में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से गुरदासपुर की लोकसभा सीट से चुनाव लड़े और जीतकर सांसद बने। sunny deol अपनी फिल्म की तरह राजनीति में भी सफल रहे हैं। sunny deol ने फिल्मों में सफल होकर अपने पिता dharamendra का नाम आगे बढ़ाया। उन्होंने लगभग 100 फिल्मों में काम किया। sunny deol की फिल्म Gadar 2 यूं ही बॉक्स ऑफिस पे झंडे गाड़ती रहे, यही हमारी शुभकामना है।
इस तरह आशिकी का असर छोड़ जाऊंगा, इस तरह आशिकी का असर छोड़। सोचना क्या, जो भी होगा देखा जाएगा, कल के लिए।
आपको कैसी लगी sunny deol की जीवनी, हमें comment बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक और फिल्मी हस्ती की कहानी लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।